एफपीओ क्या होता है। और जब हम एफपीओ की बात करते हैं तो हमें यह समझना है कि जो Farmer Producer Organization है ये एक तरह का प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम small farmers agri business consortium SFAC के रूप में मोटिवेट करते हैं, प्रमोट करते हैं। और ये Farmer Producer Organization जो है ये एक इनका एक नामकरण है। आ, इसका और भी इसके आगे सफिक्स के तौर पर आप लगा सकते हैं, जैसे किसान, कृषक Farmer Producer Organisations या अन्य अन्य के तमाम तरह के नाम लोग अपने अपनी जो संगठन है वो निर्णय करते हैं और उसके आगे सफिक्स जुड़ जाता है और उसके आगे Farmer Producer Organization ऐसे शब्दावली जुड़ सकती है। ये जो है पूरी तरह से केवल जो कृषि से उपज से जुड़े हुए, कृषि कार्यों से जुड़े हुए जो किसान हैं उन्हीं का जब उत्पादन की प्रक्रिया से जुड़ते हैं तब एफपीओ बोलते हैं उसको, यानी फार्मर का प्रोडक्शन ऑर्गेनाइजेशन। और ये काम करता है। और इस तरह से इसका उद्देश्य क्या है हमें यह समझना है, क्या जरूरत है इसकी एफपीओ की। तो एफपीओ में सबसे पहले यह जरूरी है कि जो एफपीओ हैं वो उसके अपने सदस्यों की आय के में वृद्धि और उनके जो खर्चे हैं उनमें कमी, और साथ में वो ये कोशिश करते हैं कि वो धीरे-धीरे किसानों को संगठित रूप में बहुत सारा नॉलेज उनके सामने ला सकें। तो ये इसका बहुत बड़ी भूमिका होती है। और साथ में जो भी उनको कृषि के इनपुट के रूप में, चाहे खादें हैं या बीज हैं या उनके अन्य जो संसाधन हैं, चाहे वो मशीनरी बैंक है, इन सब की जो जरूरत होती है किसी एक किसान के ऊपर लागत ज्यादा आती है। लेकिन बहुत सारे किसान जब मिलकर काम करते हैं तब उनकी ये लागत कम होती चली जाती है। उदाहरण के लिए मान लीजिए बाजार में आपको एक क्विंटल बीज लेना है तो उस बीज की कीमत आपको खुदरा दर पर ज्यादा पड़ेगी, लेकिन जब सौ या एक हजार किसान मिल करके उस बीज को लेते हैं तो एक हजार क्विंटल जब बीज लेंगे तो एक तो उसकी लागत घटेगी, सस्ती दर पर आप तय कर पाएंगे होलसेल पर, और साथ में उसके ट्रांसपोर्टेशन की जो कॉस्ट है वो भी गिरेगी। तो ये जो इनपुट है और जो प्रोड्यूस है उनके ट्रांसपोर्टेशन या उसकी खरीद और बिक्री दोनों तरफ ये हमारी लागत को घटाते हैं, तो इसमें वॉल्यूम बढ़ता है। साथ में जब हम मार्केटिंग करते हैं तब हमारे लिए सुविधा हो जाती है कि थोड़ा सा माल लेकर आप बाजार जाते हैं तो आपको कम कीमत में बेचना पड़ता है, लेकिन ज्यादा माल आपके पास होता है तो बड़ी कंपनीज के साथ, बड़े प्रोड्यूसर्स के साथ, बड़े प्रसंस्करण इकाइयों के साथ आप धंधा कर सकते हैं, उनके साथ आप डील कर सकते हैं। तो ये बड़ा मदद मिलती है। और साथ में जो बिचौलिए होते हैं उनसे भी मुक्ति मिलती है। और अलग-अलग जगह ट्रेड करने पर अलग-अलग लागत खर्च होती है। छोटा-छोटा माल कई लोगों को, एक हजार किसान अगर एक एक क्विंटल माल लेके जा रहे हैं तो उनको एक हजार लोग ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, एक हजार लोग ट्रेवल करते हैं, एक हजार लोगों की समय की बर्बादी होती है। लेकिन यहाँ क्या करते हैं कि एफपीओ एक हजार लोगों का माल एक जगह खरीदता है और ट्रांसपोर्टेशन आसान हो जाता है। और इससे एक सुविधा और बढ़ती है कि अगर कोई उद्यमी आ, कोई उद्यम लगाता है गांव में और उसको कच्चे माल की जरूरत है तो वो एक हजार किसानों के पास जाकर उनसे डील नहीं करेगा, उनकी क्वालिटी की एश्योरेंस नहीं करेगा, बार-बार वैल्यू एडिशन करने के लिए उनसे रिक्वेस्ट नहीं करेगा और उसको एक जगह कलेक्टिव फॉर्म में सारा उत्पाद मिल जाएगा और उसे काम करना आसान हो जाएगा। और इससे क्या होगा कि जो पूरी जो समय की बर्बादी थी वो भी घटेगी और लाभांश किसानों का बढ़ जाएगा। और संगठित रूप होने से उनके साथ जो चीटिंग होती थी या कोई पारदर्शिता नहीं बरती जाती थी बिजनेस करने में, उसमें भी एक बदलाव आएगा और किसानों को सहूलियत होगी और सबके मिलने से सबकी समृद्धि होगी। ये एफपीओ का एक पर्पस है, इसलिए एफपीओ बनाना जरूरी है। दूसरा क्या है कि जो भी हमारा एफपीओ है ये एक एग्रीगेटर के तौर पर काम करता है, यानी एक मंच जहां बहुत से लोग आकर अपना काम कर सकते हैं, अपने आप को दे सकते हैं। तो पहला तो मशीनरी में मदद मिल गई, कृषि इनपुट जो है बीज और खाद के रूप में मदद मिल गई, लागत घट गई, आसानी से उपलब्धता हो गई, उपज की बिक्री में मदद मिल गई, उपज के प्रसंस्करण में मदद मिल गई, मशीनरी में मदद मिल गई, मैन पावर की बड़ी दिक्कत है देश में तो वो मैन पावर में मदद मिल गई, क्योंकि सही समय पर इंफॉर्मेशन हमें मिल जा रही है तो इससे हमें आसानी होती है। दूसरा, बहुत से ऐसे तकनीकी विकास होते हैं जिनका समय पर जानकारी मिलना, तो वो मिलने से भी हमें मदद मिलती है, तो ये फायदा होता है। और बार्गेनिंग हमारी उसकी शक्ति बढ़ जाती है, क्योंकि उत्पादकों का संगठन है तो कोई भी बिना सही जानकारी दिए हमसे डील नहीं कर सकता। अब बात करते हैं एसेंशियल फीचर्स क्या होते हैं एफपीओ के। आ, ये भी समझने की जरूरत है, क्योंकि जब हम एफपीओ बनाते हैं तो हमें एफपीओ के स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो सबसे पहले ये एक Farmer Producer Organization है जिसमें फार्मर्स मिल करके इसे इसे संगठित करके बनाते हैं और इसे इनकॉर्पोरेट करते हैं। और जब ये मिलकर काम करते हैं तो इसमें बहुत सारी तरह की जो फार्म एक्टिविटीज हैं या नॉन फार्म एक्टिविटीज हैं वो सब परफॉर्म की जा सकती हैं। इसमें उनका मदद मिलती है, एक दूसरे से जानकारी भी बढ़ती है और एक दूसरे को मिल करके निर्णय लेने की क्षमता में विस्तार होता है। और दूसरा, ये एक रजिस्टर्ड बॉडी होती है। जैसे अभी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं तो उसमें कई बार वो रजिस्टर्ड भी हो सकती हैं, नॉन रजिस्टर्ड भी हो सकती हैं, ट्रांसपेरेंसी कम होती है, लीगल लीगलिटीज बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स आते हैं। लेकिन एफपीओ के केस में ये नहीं है, यहाँ पर लाइबिलिटीज आती हैं, इसमें जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उसमें निगरानी करते हैं, तो एक पूरा लीगल ये एंटिटी होती है। दूसरा ये है कि इसके जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो प्रोड्यूसर्स होते हैं और ऑर्गेनाइजेशन में उन सबका शेयर होता है। और एफपीओ के जो प्रोविजंस हैं उसमें सबका बराबर शेयर होगा, ये एश्योर किया गया है। अगर एक हजार का कंट्रीब्यूशन एक किसान कर रहा है तो एक हजार किसानों का एक एक हजार रुपए ही कंट्रीब्यूशन होगा, कोई छोटा या बड़ा नहीं होता। इसलिए जो एक सबकी जो समानता है उसका भी एक बड़ा भूमिका एक जो है ये एफपीओ अदा करता है। और एफपीओ में धीरे धीरे सबकी बराबर प्रगति होती है, यानी जितनी भी ग्रोथ होगी उसमें सबके शेयर बराबर ग्रो करेंगे। और दूसरा ये है कि ये जो प्राइमरी प्रोड्यूस और जो प्रोडक्ट होते हैं उन सब के जुड़ी हुई गतिविधियों को एफपीओ अंजाम दे सकता है, काम कर सकता है। आ, अब ये समझना है कि जो ऑनरशिप है, ये बहुत बड़ा सवाल आता है, क्योंकि हमारे देश में बहुत से मन में जिज्ञासाएं होती हैं, प्रश्न होते हैं, तो हम लोग ये जानना चाहते हैं कि हमने एफपीओ तो बना लिया, हम साथ में काम भी तो कर रहे हैं, पैसे भी आ रहे हैं, प्रॉफिट्स भी आ रहे हैं, लेकिन कल को अगर कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो इसका मालिकाना हक किसके पास होगा?
कौन इसका दावेदार होगा और अगर कुछ लोग अलग हो जाते हैं तो उनका क्या होगा, ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं। तो जो ऑनरशिप है वो एफपीओ की, वो उसके मेंबर्स के साथ है। जैसा कि मैंने बताया कि शेयर होल्डर्स का बराबर शेयर होता है और सब बराबर हकदार होते हैं और सब बराबर मालिक हैं। इसमें कोई नौकर की तरह ट्रीट नहीं होता है सिवाय उसके जो पेड एम्प्लॉय हो। तो एम्प्लॉयज यहां पर एक सहयोगी के तौर पर काम करते हैं, लेकिन बाकी सारे मेंबर्स इक्विवेलेंट अथॉरिटी रखते हैं। दूसरा यह है कि जो एफपीओ है वो प्रमोट किया करता है, प्रमोट किया जा सकता है, उसको आगे बढ़ाया जा सकता है और साथ में जितने भी तरह के सहयोग हैं वो वो ले सकता है दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से, दूसरे एक्सपर्ट से, तो वो एक मदद होती है उसमें। दूसरा जो ऑनरशिप कंट्रोल है वो पूरी तरह से हमारे मेंबर्स के हाथ में रहता है और वो इसके पूरा प्रबंधन के काम को वो खुद देखते हैं या वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इसमें एसोसिएट कर सकते हैं एज पर द रिक्वायरमेंट. जैसी जरूरत हुई वैसे लोगों को जोड़ा जा सकता है, उनके साथ मिलकर काम किया जा सकता है। असली मकसद यही है कि कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन हो और साथ में बेहतर परफॉर्मेंस एफपीओ कन्वर्ट करे, जिसका बेनिफिट हर एक शेयर होल्डर यानी हर एक मेंबर को मिले। अब बात आती है जो इसके फॉर्मेट्स क्या-क्या हैं, जो लीगल फॉर्मेट्स होते हैं जिसमें इनको आप पंजीकृत करा सकते हैं, क्योंकि एफपीओ केवल कानून एक कानून नहीं है बल्कि अलग-अलग कानून है जिसके माध्यम से कोई भी Farmer Producer Organization अपने आप को रजिस्टर करा सकता है और इनकॉर्पोरेट होकर वो जमीन पर आकर काम कर सकता है। तो इसमें जो लीगल जो प्रोविजंस हैं उसमें सबसे पहले आता है कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट। दोस्तों, कोऑपरेटिव्स जो हैं हमारे देश में बहुत पहले से बनती आ रही हैं। अब तो भारत सरकार ने बाकायदा एक कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री भी बना दी ताकि देश के स्तर पर इन कोऑपरेटिव्स के जो इश्यूज हैं उनको समझा जा सके, उसके लिए पॉलिसीज बनाई जा सके, उनके लिए और बेनिफिट्स दिए जा सकें और उसके एक पूरा मूवमेंट शुरू हो। और जो गुजरात में हुआ या दिल्ली में हुआ वो देश के बाकी हिस्सों में भी, महाराष्ट्र में भी काफी कोऑपरेटिव सक्सेसफुल हैं, लेकिन अभी उत्तर भारत में, बिहार में, ऐसे तमाम जगहों पर जो है वो चुनौतियां हैं। सेवन सिस्टर्स में इतनी कोऑपरेटिव नहीं है, तो उन सब जगहों पर कोऑपरेटिव्स के मूवमेंट को बढ़ाना और वो एफपीओ के रूप में यहाँ पर एक लीगल कंट्रोल बहुत अच्छा है और उसको सब कुछ जो मेंबर्स हैं उनके हाथ में है। इसलिए तो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट है जो जिसमें ऑटोनोमस बॉडी बन सकती है और ये अलग-अलग स्टेट में इनमें कुछ-कुछ प्रोविजंस घट बढ़ सकते हैं, इसलिए उनके अलग-अलग, जैसे उद्यान की कोऑपरेटिव्स अलग बनती हैं, मिल की कोऑपरेटिव्स अलग बनती हैं, मंडी की कोऑपरेटिव्स अलग बनती हैं, कृषि की कोऑपरेटिव्स अलग बनती हैं। तो इस तरह से विषयवार या स्थानवार, विभागवार इन कोऑपरेटिव्स के कानून में कुछ तब्दीलियां होती हैं, तो उसे हमें जानना होगा। Multi state cooperative society act भी बना 2002 में, यानी कि आप केवल एक स्टेट में की कानून के तहत नहीं, अगर अलग अलग राज्यों के साथ मिलकर आते हैं तो देश में एक कानून बना, इस कानून के तहत मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव भी आप बना सकते हैं। इसमें अलग अलग राज्यों के प्रतिनिधियों की भागीदारी होगी। उसके बाद producer company under section 581C, ये इंडियन कंपनीज एक्ट 1956 जो है उस जो अमेंड हुआ और 2013 में अन्य बहुत से प्रोविजंस इसमें जोड़े गए और कुछ घटाए भी गए, इसके तहत आप कंपनी रजिस्टर करा सकते हैं फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी के तौर पर। और साथ में अगर आप सेक्शन 8 जो है, जो एक तरह से चैरिटी के साथ में एक सोशियो एंटरप्रेन्योरशिप के तहत कंपनी रजिस्टर होती है, जिसके एक सोशल वैल्यू भी होती है और साथ में कॉर्पोरेट वैल्यू भी होती है, तो ऐसी कंपनी इस कानून के तहत आप अपनी कंपनी रजिस्टर करा सकते हैं। तो ये कंपनी जो है Farmer Producer Organization, जो ऑर्गेनाइजेशन शब्द है इसलिए इसमें आया कि जब आप एक संगठन तो हैं, एक केवल आप कॉर्पोरेट बेनिफिट के लिए नहीं हैं, केवल आप कमाई के लिए नहीं, बल्कि सामाजिक बदलाव की भागीदारी भी आप कर रहे हैं, सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति भी ये करेगा, इस उद्देश्य से ये बनाया गया। तो इस तरह से आप सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के जरिए, आज जिसमें बहुत से एनजीओ बनती हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस जो बनती हैं, वो इसी एक्ट के तहत बनती हैं। तो इसमें भी आप 1860 का एक कानून है, उस कानून के तहत भी आप सोसाइटी रजिस्टर कर सकते हैं, जिसमें न्यूनतम सात लोग होने चाहिए और ये सात लोग अलग अलग दायित्व का इनका वितरण हो जाता है। रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रार क्या होता है, उसके जो डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं उसके आधार पर ये Farmer Producer Organization बन सकती है और वो काम कर सकती है। पब्लिक ट्रस्ट भी बना सकते हैं। पब्लिक ट्रस्ट भी दो तरह के बनते हैं, एक तो इंडियन ट्रस्ट एक्ट बनता है और दूसरा डीड के जरिए ट्रस्ट बनता है। तो दोनों तरह के ट्रस्ट आप बना करके काम कर सकते हैं, क्योंकि वो ट्रस्ट रजिस्टर्ड हो जाता है, इसलिए इसकी लीगल वैल्यू होती है और कोई भी कॉन्फ्लिक्ट करने पर इसको चैलेंज किया जा सकता है। तो आपने ये समझा कि जो इसकी लीगल एस्पेक्ट्स हैं, किस तरह से एक एफपीओ अस्तित्व में आएगा, कैसे उसका पंजीकरण होगा, वो आपने समझा। अब जो एक्टिविटीज हैं, कौन सी ऐसी जरूरी एक्टिविटीज हैं जो एफपीओ करता है या कर सकता है या उसके भविष्य में जरूरत पड़ने पर उसके पास राइट्स हैं, अधिकार हैं उन सब कामों को करने के लिए। तो सबसे पहला काम है प्रोक्योरमेंट ऑफ इनपुट्स, यानी जो खेती करने के लिए जो जरूरी तत्व हैं, चाहे वो मशीनरी की जरूरत हो, चाहे बीज की हो, जैसा खाद की हो या अन्य तरह के नॉलेज की हो, ये सब तरह के इनपुट्स की वो खरीदी कर सकता है और थोक खरीदी कर सकता है अपने एक हजार या उससे कम किसानों की आधार पर। तो उन सबको इसका बेनिफिट मिलेगा और उससे अच्छी बार्गेनिंग कंपनी से कर सकता है, प्रोड्यूसर से कर सकता है और बीज के बिचौलिए हटाने से वो डायरेक्ट सप्लाई आपको मिलती है और उसके लाभांश आपके पास आते हैं। दूसरा ये है कि जो मार्केट की इंफॉर्मेशन है वो भी हमारे पास कैसे आए, और ज्यादा से ज्यादा सूचनाएं जरूरी होती हैं, क्योंकि सरकार का तंत्र बहुत बड़ा है, बावजूद उसके देश में जो 80 से पिचासी फीसदी कृषक हैं उन तक पूरी सूचनाएं समय पर नहीं पहुंच पाती हैं या आधी अधूरी पहुंचती हैं, जो पहुंचती भी हैं उनका सही एक्सेस उन्हें नहीं मिल पाता। तो ये सूचनाएं आप तक बिल्कुल सही रूप में एफपीओ के एक अधिकृत मंच के द्वारा पहुंचाई जा सकती हैं। साथ में तकनीक और जो इनोवेशंस हो रहे हैं देश में, जितने भी संस्थान हैं भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के या सीएसआईआर के, या अन्य तमाम तरह के जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, बॉडीज हैं, एसोसिएशंस हैं, केवीकेज हैं, उन सब के पास तमाम तरह के काम हो रहे हैं और जो इनोवेशन होता है वो आप तक पहुंचे, किसानों को उसका लाभ मिले, ये बहुत जरूरी होता है। दूसरा ये है कि जो फाइनेंस है, ये देखा गया है कि देश में छोटी जोत के किसानों के पास आर्थिक तंगी बहुत है, उनके पास फाइनेंशियल क्रंच रहता है, उनकी चुनौतियां होती हैं और वो समय पर बीज नहीं खरीद पाते या खाद नहीं खरीद पाते या मशीनरी नहीं ले पाते या उसका किराया नहीं चुका पाते, इसलिए वो खेती में देरी होती है या वो खेती ही नहीं कर पाते, जिस वजह से उनको लाभ मिल सकता था वो लाभ नहीं मिलता। तो ये एफपीओ उनको जो जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है, फैसिलिटेशन है, उसमें मदद करता है। और साथ में aggregation and storage of produce, हमारे देश में करीब पैंतीस फीसदी जो उपज है वो वेस्ट हो जाती है क्योंकि उनके संग्रहण के लिए, उनके भंडारण के लिए उचित व्यवस्था देश में नहीं है और समय पर नहीं मिल पाती, इस वजह से वो वेस्ट चला जाता है, चाहे वो बारिश में भीग जाता है या खेत से उठाया नहीं जा पाता है या देर हो जाती है, इसलिए उसकी कटाई में, उसकी प्रोसेसिंग में वो वेस्ट चला जाता है, या ट्रांसपोर्टेशन में किसी तरह का नुकसान उसमें हो जाता है, या इनअप्रोप्रिएट कंडीशंस में रखने से उसमें कीड़े लग जाते हैं, घुन लग जाता है या सड़ जाता है, तो ये नुकसान होता है, इस नुकसान को भी एफपीओ बचा सकता है या आप लोगों को मिलकर के किसानों की समस्या का समाधान कर सकता है। दूसरा यह है कि जो प्राइमरी प्रोसेसिंग है, चाहे वो हमें ये देखते हैं कि बाजार में आती है उस समय सबकी आती है तो उसकी वैल्यू बहुत कम मिलती है और किसान के पास स्टोरेज की फैसिलिटेशन न होने के कारण प्रोसेसिंग की तरफ नहीं जा पाता, प्रोसेसिंग में समय लगता है, उसमें और मशीनरी की जरूरत होती है, फिर पैकेजिंग की जरूरत होती है, ये सब न होने से उसे नुकसान होता है। तो एफपीओ ये सारे काम कर सकता है, एक तो प्रोसेसिंग के लिए, चाहे वो सुखाने की बात हो, चाहे क्लीनिंग की बात हो, चाहे ग्रेडिंग की बात हो, इसमें जो मशीनें या जो चीजें लगती हैं वो इसमें आप लगा करके इनका इस्तेमाल एफपीओ कर पाता है और उसके जरिए किसान को लाभ मिलता है। और साथ में इन उत्पादों की ब्रांडिंग, पैकेजिंग, लेबलिंग, स्टैंडर्डाइजेशन और क्वालिटी कंट्रोल ये बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार हम उत्पाद लेके जाते हैं लेकिन बिचौलिए जो आड़ती होते हैं हमें आरोप लगाते हैं कि आपका माल ठीक नहीं है, तो आप नहीं कह सकते क्योंकि आपके पास इसका कोई मानक व्यवस्था नहीं है। और जब एफपीओ के पास मानक व्यवस्था है तो कोई ऐसी दावे नहीं करता और आपका दावा मजबूत होता है और आपको बेहतर रिजल्ट्स मिलते हैं। जो मार्केटिंग है वो भी जो इंस्टीट्यूशनल बायर्स हैं उनके साथ में एक डील करना, उनके साथ एक नेगोशिएशन करना, वो भी एफपीओ बेहतर ढंग से कर सकता है अपने बल्क क्वांटिटी होने के नाते। एक किसी भी एक खास प्रजाति की उपज कितनी मात्रा में उसके पास है, इसके आधार पर वो डील कर पाता है। और जो इंस्टीट्यूशनल बायर्स हैं उनको भी बल्क प्रोड्यूस मिलने से उनका इंटरेस्ट आपके प्रोड्यूस को खरीदने में रहता है। छोटा छोटा माल वो नहीं खरीदना चाहते, एक साथ एक क्वालिटी के उत्पादन को वो खरीदने में रुचि लेते हैं ताकि उनकी भी गुणवत्ता स्थापित हो सके और एक मानदंड के आधार पर वो आगे बढ़ सकें। दूसरा ये है कि जो कमोडिटी एक्सचेंजेस हैं वहां पर भी एफपीओ आपका सेल आउट कर सकता है अपने जो भी प्रोड्यूस है। अकेला किसान नहीं कर पाता था क्योंकि इतनी प्रोड्यूस उसके पास नहीं होती।
साथ में अभी देश में बहुत संभावनाएं बढ़ रही हैं हमारे यहाँ से एक्सपोर्ट करने की, लेकिन एक अकेला फार्मर जो है वो एक्सपोर्ट क्वालिटी का कंटेंट को स्टैंडर्डाइज करना, सारे लाइसेंसेस लेना, फिर उस सब स्टैंडर्ड कंडीशन में उसको ट्रांसपोर्टेशन करना और कोई रिस्क आ जाए तो उसको बियर करना, ये थोड़ा मुश्किल होता है, आसानी भी नहीं होती, सहयोग भी कम मिलता है। जब एफपीओ के हम प्लेटफॉर्म पे आते हैं तो बहुत से किसान मिलकर के इस काम को कर सकते हैं। एक्सपोर्ट का लाइसेंस लेकर एफपीओ इसे एक्सपोर्ट भी कर सकता है। तो आपको आपकी उपज का बेहतर कीमतें आपको दुनिया के बाजार में मिल सकती हैं। तो ये जो एक्टिविटीज हैं एफपीओ की, ये बहुत महत्वपूर्ण है और ये सिर्फ संगठित होकर काम करने से मुमकिन है। इसलिए देश में भारत सरकार बहुत सारे एफपीओ अभी तक बना चुकी है, लेकिन और अब दस हजार एफपीओ बनाने की कवायद चल रही है, जिसमें पूरे देश के तमाम उद्यमी भी इसमें जुड़ सकें और उद्यमियों को एफपीओ से कनेक्टिविटी से लाभ मिले और एफपीओ खुद अपने निदेशकों के जरिए और तमाम जो क्लस्टर्स इसमें बनते हैं उन सब क्लस्टर्स के जरिए वो इस तरह के बिजनेस मॉडल्स में आ सके। और इसके लिए बहुत सारे तरह के फंड बनाए गए हैं, क्रेडिट लिंक पॉलिसीज बनाई गई हैं, ताकि एफपीओ बेहतर परफॉर्म कर सकें और इसका सीधा लाभ किसानों को और गांव को मिले।
जोश है, जज्बा है और है चाह शुरू करने की खुद का व्यवसाय, तो आपके लिए हम लाए हैं एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसके जरिए आप पा सकते हैं न केवल बिजनेस के हर एस्पेक्ट की डीप नॉलेज, साथ ही साथ पा सकते हैं एक्सपर्ट से डायरेक्ट इंटरैक्शन और अपने व्यवसाय से संबंधित किसी भी सवाल का जवाब। बस आपको ज्वाइन करना है बिजनेस पाठशाला का सेशन मंडे टू फ्राइडे दोपहर तीन बजे से चार बजे तक। बिजनेस पाठशाला से जुड़िए और व्यवसाय के पाठ हमारे साथ पढ़िए।